हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome to formula फटाफट सीरीज ऑफ LearnoHub। तो मैं हूं शुभम from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप Physics, Chemistry, Maths, Biology सब कुछ पढ़ सकते हो, वो भी absolutely for free at LearnoHub.com। तो चलो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप सभी को पता है आज हम लोग क्या करने वाले हैं, क्लास 12 Chemistry का चैप्टर नंबर 1 सॉलिड स्टेट के फार्मूलाज को एकदम मस्त फटाफट रिवाइज करेंगे। कुछ ज़्यादा फार्मूलाज तो है नहीं इस चैप्टर में, पर I hope आप सभी ने इस वीडियो को देखने से पहले हमारे फेवरेट रोशनी मैम ने जो वन शॉट वीडियो बनाया है सॉलिड स्टेट के ऊपर वो तो जरूर देखा होगा और आपके कॉन्सेप्ट एकदम मस्त कर लिए होंगे। अगर नहीं देखा है तो जाके देख लो, क्योंकि अगर आपको कॉन्सेप्ट पता नहीं होंगे तो फार्मूलाज रिवाइज करने में कोई मतलब नहीं। और इसके बाद आप इस चैप्टर के ऊपर NCERT सॉल्यूशंस एकदम बढ़िया तरीके से अर्पित सर ने बताए हैं, पढ़ाए हैं, उनको भी जाके जरूर देखना। तो चलो अब बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट इसके फार्मूलाज को रिवाइज कर लेते हैं and you know let's rock. चलो देखते हैं पहला फार्मूला। तो यहाँ पर voids के रिलेटेड कुछ एक सिंपल सी चीज है, ओके। तो इसमें याद क्या रखना है, समझना क्या है। देखो अगर हम लोग एन पकड़े कि ये है number of closely packed spheres, okay, n number of हमारे पास है क्लोजली पैक्ड स्पीयर्स, तो कितने Octahedral voids होंगे और कितने Tetrahedral voids होंगे ये बस याद रखना है। तो सिंपल सी चीज़ है, जितने भी हमारे number of closely packed spheres होंगे उतने ही होंगे हमारे नंबर ऑफ Octahedral voids. तो इसीलिए देखो number of octahedral voids is equals to n, okay. और बस उसको डबल कर दो तो आपको मिल जाएंगे नंबर ऑफ Tetrahedral voids. तो ये चीज़ आपको याद रखनी है बस voids के केस में, ताकि आप इसके बेसिस पर जो भी न्यूमेरिकल्स होंगे उनको सॉल्व कर सकते हो और इसके बेसिस पर आप फॉर्मूला भी बता सकते हो कंपाउंड का। ऐसे भी कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिनमें आप इसको यूज कर सकते हो, ओके। तो इसलिए ये मैंने इंक्लूड कर लिया। बाकी इसके पीछे का कॉन्सेप्ट आपने तो चैप्टर में पढ़ा होगा, मुझे पता है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो कुछ सिंपल मतलब unit cell हम लोग ने लिए हैं तीन टाइप के, और उन unit cell में कितने नंबर ऑफ atoms होते हैं और उन unit cell का जो ए है, ओके, एज लेंथ, इनका कुछ रिलेशन हम लोग याद रखेंगे इन टर्म्स ऑफ radius. अब ये क्यों कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि अक्सर बहुत सारे सम में हम लोग मतलब बहुत सारे न्यूमेरिकल्स में इन इंफॉर्मेशन को यूज करके हमें सॉल्व करना है, तो हमें याद होना चाहिए ये क्या है, ओके। एक्चुअल में ये फॉर्मूला नहीं है, ये ए और आर के बीच का रिलेशन फॉर्मूला है, पर आप बस याद रख लो क्योंकि ये आपको बहुत ईजी हो जाएगा, फिर ये चीज़ें बस आपको याद हो जाएगी, आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो, ओके। तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं सिंपल क्यूबिक का unit cell. हम लोग ने लिया सिंपल क्यूबिक का, तो नंबर ऑफ atoms आपको पता है, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट पता है तो आपको याद रहेगा ही, एक ही एटम होता है उसमें, ओके। और अगर हम लोग बीसीसी पे जाए, ओके, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक, तो उसमें दो atoms होते हैं, एफसीसी और या फिर सीसीपी पे जाए, ओके, तो सीसीपी आपको दिया होगा क्वेश्चन में, तो इसका मतलब एफसीसी होता है, ओके, फेस सेंटर्ड क्यूबिक, तो इसमें होते हैं number of atoms 4, okay. Simple सी ट्रिक, मतलब आपको अगर याद ही रखना है ऐसे तो 1 2 का 4 आप ऐसे भी याद रख सकते हो, okay, S C B C C F C C, okay. अब आते हैं उनके एज लेंथ के और उस unit cell में हम लोग ने अगर एटम रखा तो उस एटम का radius का क्या रिलेशन होगा। ओके, ये ए और इस आर का क्या रिलेशन होगा in case of simple cubic, एकदम सिंपल है relation, A is equals to two R. Okay, अब बस इसको ऐसे याद रखो, बीसीसी में टू आर को डबल कर दो, फोर आर हो जाएगा, और नीचे डिवाइड बाय रूट थ्री कर दो। ओके, तो देखो four R by root three. और वैसे ही आगे हम लोग बढ़ेंगे एफसीसी या फिर सीसीपी के केस में, तो फोर आर को वैसे ही रखना है, बस रूट थ्री को रूट टू कर दो। ओके, तो four R by root two. अब मैंने जानबूझ के ऐसे याद रखवाया, एक्चुअल में इसको अगर आप लोग सिंप्लीफाई कर दोगे तो टू रूट टू आर भी हो जाएगा, तो आपको ये याद रह जाएगा, तो आप टू रूट टू आर तक तो पहुंच ही जाओगे। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं, डेंसिटी का फॉर्मूला देखते हैं हम लोग, unit cell की डेंसिटी। ओके, अब हम लोग ने unit cell के टाइप्स देख लिए थे, उनके कुछ नंबर ऑफ atoms और ए के भी रिलेशन देख लिया आर के साथ। अब ऐसे ही unit cell का अगर हम लोग को डेंसिटी दिया होगा, ओके, या फिर डेंसिटी दिया होगा सब्सटेंस का, तो डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस और डेंसिटी ऑफ unit cell एक ही हो जाता है। तो इसका हम लोग, इससे हम लोग मोलर मास कैसे ढूंढ पाएंगे? ओके, तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला यूज करना है, D is equals to Z M upon A cube into N A. अब यहाँ पर देखो ये जो पूरा का पूरा टर्म दिख रहा है आपको जेड एम और ये एन ए, ये है मास वाला टर्म। ओके, आपको तो सिंप्लीफाइड पता ही है, density is equals to mass upon volume. तो यही चीज बस मॉडिफाई करके unit cell में बिठा दी गई है। अब सिंपल सी चीजें देखो, मास बताने के लिए ये अब हम लोग के जो टर्म्स हैं उनको मैं समझाता हूँ आपको। ये जेड है number of atoms in one unit cell, okay, और ये जो हमारा एम है ये तो आपको पता ही है मोलर मास है। ओके, ये एन ए है हमारा अवोगाड्रो नंबर। ये ए क्यूब आपको जो दिख रहा है, मैंने आपको बोला ये वॉल्यूम वाला टर्म है, वॉल्यूम ऑफ unit cell है, वॉल्यूम ऑफ वन unit cell. अब हम लोग इस केस में जो unit cell हम लोग कंसिडर कर रहे हैं वो क्यूबिक क्रिस्टल का कंसिडर कर रहे हैं, इसलिए हम लोग वॉल्यूम कितना ले रहे हैं, क्यूब का ले रहे हैं, राइट, साइड क्यूब, तो ए क्यूब। और ए तो आपको पता ही है, ए है हमारा edge length of unit cell, edge length मतलब साइड ही हो गया क्यूब का। ओके, और डी आपको मैंने बताया, डी है क्या, डेंसिटी ऑफ unit cell, जो कि इक्वल होता है डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस से। तो आपको अगर डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस दिया होगा या फिर डेंसिटी ऑफ unit cell दिया होगा, आप किसी को भी एज अ डी यूज कर सकते हो। तो दोस्तों बस इतनी ही कुछ चीज़ें थी याद रखने के लिए एज अ फॉर्मूला इस चैप्टर से। अगर आपने इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ा है, आपके कॉन्सेप्ट एकदम मस्त है और आपने ये कुछ चीज़ें याद रख ली, तो आप बस इसके बेसिस पर कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो हमारे NCERT में दिया हुआ इस चैप्टर के ऊपर। ओके, तो आई होप आपको मजा आया होगा रिवाइज करने में इन फॉर्मूलाज को मेरे साथ, और जुड़े रहना, बनते रहना। और जैसे कि आप सभी को पता है, LearnoHub मतलब फ्री है पर बेस्ट है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a great day.